कत्तिक करम कमावने दोश न काहु जोग परमेसर ते पुल्यां व्यापन सभे रोग कत्तिक दे महिने राही उपडेश कर रहने और साड़े बहुत सारे जो वहम अते परमने उना चोंगुर्दे पिताजी सानुबार काड़ रहने आम करके जो तारमिक दुनिया है जावेमा परमावाले लोक ने उकत्तक दे महिने मान देने की एकत्तक दा महिना ठीक नहीं ए नैश है जाँ शुब नहीं है अशुब है ते कत्तक दे महिने विच दो खादी खुंदेने जा कुछ ऐसा उन्ना दे परमवेम ने तब गुरू पाथशा जी कहने ने कत्तक दी जडी बहार है ना ठंड दी एदे अंदर करम कमावने दा मतलब जो सी करम कमान दे हां जो सी जिंदगी जीन दे हां दोश न काहू जोग दा मतलब किसे नू दोश देना योग नहीं है तब गुरू पाथशा जी कहने ने कत्तक दी सुहावनी रूत विच वी जे प्रबू दे नालों विचोडा रहे ता ए अपने कीते करमा दा दोश है किसे दे मत्य दे कोई दोश नहीं लाया जा सकता जे कर करम चंगे करेंगा ता ओदा फाल तैनों चंगा मिलेगा और जे करम माडे होनगे ता ओदा रिजल्ट भी माडा निकलेगा ता कत्तक दे महिने रही उपदेश कर रहे हैं कि सोख जा दोख आदिक ए साधे आपने कीते हुए करमा दा ही फल है आपने दुखा दा जा फेल हून दा जा अशान्ती आदिक दा रोग जिड़ा दोश है ओ किसे दे निमड़े आ जा सकता ओ साधे आपने कीते हुए करमा दा दोश हुन दा है परमेसर ते पुल्यां व्यापन सब्भे रोग व्यापन दा मतलब व्यापदे ने एथे पुल्या नहीं बोलना पुल्यां बोलना है पुल्यां पुल्लन करके जे प्रबू दी याद तों खुँझ जाए बन्दा तब प्रबू दी याद तों खुँझ एां दुनिया दे सारे रोग जिडे ने कलेश जिडे ने ओ जोर पालिन देने जिनने मी अकाम करूद आती करोग ने एर्ख़ द्वैश वेर विरूद दे रोग ने और एना रोगातों उपजे होई जो दोख में ओ सारे दे सारे मनुख दे उत्ते जोर पालिन देने कदों जदों मनुख प्रभू नुपूल जन्द है हुने चीजां समझन वालियां ने करमा बारे वैसे सी पहला बहुत वारी विचार कर चुकते हैं पर फिर वी जो विद्वान पुर्ष्णे उन्नाने इन्ना कर्मा नुटिन्ना कुरूपा दे विच बन्दया है जिवे संचत करम ने और क्रियामान करम ने अते प्रारब्द करम ने प्रारब्द करम दा मतलब ओ काम जिस राही सानु सोख दा दोख मिल चुका है उनु के इन्दने प्रारब्द करम किर्यामान करम दा मतलब हुंद है कि जो उसी वर्तमान दे अंदर कार रहे हां ते संचत करम दा मतलब हुंदा है जो साड़े अंदर बने हुई सुबा आ ने जो साड़ा बने हुआ है जो साड़े अंदर कठे कर हुई पैने इन्ना नू बदले आ जा सकत है जे मनुख बदलना चाहे इन्ना तिन्ना किसम दे करमा नू समझन ली एक निकी जी मिसाल में आप तीर पाए हुए ने उनना तीरां दे विच्चों एक तीर उसने कड़ेया और उस तीर नू चला दिता हुन जड़ा ए तीर चल चुका है ना एनू सी कवंगे प्रारवध करम यानि ए हुन वापस नहीं हो सकता ये तीर जाके अपने निशाननेते लगेगा और अपना जो भी इनने काम करना है वो काम कारदवेगा इनू वापस नहीं किता जा सकता दूजे ने किर्यामान करम किर्यामान करम दा मतलव कि जेड़ा तीर उसने पत्थे चुकाड के कमान ते लाके खिच्चया हुया है हाल ने चलाया नहीं चलान लगा है जे तीर चलान वाला एक कम चाहे ता रोक सकता फी तीर ना चलाया अपना वापस पत्थे विच पालवे ना चलाये तीर इन्हों रोक्या जासकता है ते जेड़े अंदर संचत करम ने न ओ उस पथे दे तीरा वांगो ने जो पिछे स्टोर कीते होई न उन जे बंदा चाहे ता उन आदे विच्छों तीर हूँ कड़ कड़ के चलाई जाए ते जे चाहे ता उन आ तीरा नोई ओ खतम कर सकदा है खाली कार सकदा है पत्थे नो ता ऐसे एक मसाल है सिरफ साड़े कुश करम ऐसे ने जो सी करम कीते बोले जहां जो भी सी सूचया उस साड़े अंदर संसकार बन गया जिननों नियूरोनल पैटरन भी क्या जन्द है और जिसनों सुबा भी क्या जन्द है उन बने होई सुबा मुताबक बंदे ने काम करने ने जे पथा खाली होई ते तीर चलन की नहीं जे उस बने होई सुबा मुताबक करम करी जाएगा ता ओ होर पक्के हुन दे जानगे होर वद दे जानगे इसलिए जरूरत है अपने बने हुई सुभा नू बदलन दी जो उसी कार चुके हैं उन्हा कमा नू बदलन नी जा सकता उन्हा दा फाल सोख जा दोख दे विचसा नू मिल चुका है उन्हा चेंज कीता नी जा सकता ता इना कर्मा करके साधी जिंदगी दे अंदर दुख ने ते ए दुख क्यों आके इर्देने परमेसर पे पुल लेयां रब्भी याद नू पुल लेयां हुन रब्भी याद नू पुल आना की है जे रब्भी गुना नू बंदा पुल जाए जदो सी पुल जाने ना कि रब सारे आने विच्चे इस चीज नो पुल जान दे आ फिर सी सारे आना रब वर गा प्यार सतकार विहार नहीं करांगे ते ज़ो प्यार सतकार विहार नहीं करांगे ते साड़े अंदर करम कैसे बनेगे सुबा कैसा बनेगा उस सुबा ने वदी जाना है जदो ऐसी रब्वी गुनानों को उल गए यूज करना जिमें सचाई है दया है प्यार मुहब्बत है ता फिर साधे अंदर केड़े करम आ जानगे चूट फरेब इरखा द्वैश जदो सोच अंदर ए आ जानगे और ऐस सोच मुताबक करम करांगे ता सारे रोग सानु आनके क गुरु जी केंदेने कट्तक दे महिने रहीं उपदेश कर रहें कि कट्तक दा महीना शुब और अशुब नहीं है इस महीने दे अंदर जैसा भी कोई करम करेगा वैसा ही फाल उसनों पूगतना पवेगा आपने कीते हुए करमा दा फल किसे दूजे ते नहीं मड़े आ जा स जे साथी जिन्दगी दे अंदर आकाम आदिक रोग वे आप गयने जा साथी जीवन विच दुख पैदा हो गयने ता ओदा कारण ए है कि यसी प्रभू नों को लाया है रभी गुना तो मूँ बोड़या है अगला बचन कर देने वे मुख हुए रामते लगन जनम विजोग जनम विजोग दा मतलब जनम दे विचोड़े सारे जनम दे विचोड़े मतलब लम्मे विचोड़े एथे जनम विजोग दा मतलब की जनम दे विचोड़े सारी जिन्दगी दे विचोड़ा सारी जिन्दगी दा ही जेड़ा दोख है वे मुख दा मतलब जे बे मुख हुज जाए बंदा रब्बी रजा विच ना तुरे रब्बी गुनानू सदा वास्ते ही ना अपनाए ताग गुरू पात्षा जी के इनने जिनना ने एस जनम दे अंदर प्रबू दी याद वलो मूँ मोडी रख्याना उनना फिर लंमे विछोडे पैजन देने सुखा दे उनननू सारी जिन्दगी ही गुनानालो टुक्ते रहे सारी जिन्दगी ही बेमुक होई रहे पाव की रजा तो उल्ट चल दे रहे ता जिनना लंमा विछोडा हुएगा उनने ही लंमे रोग उजानगे खिन में कौडे होई गए जित्रे माया पूग माया पूग दा मतल माया दिया मौजां दुनिया दिया मौज बहारां ता प्रबू दे गुनानू विसार के जडियां माया दियां मौज बहारा वासते जडे शरीर यक सुखा वासते प्रभू नु पुला दिता सी ओ एक पल वेची दुखदाई हूजण ने कोडे हुजंदे ने के में दुखदाई हुजंदे ने ए चीज़ जां तुसी बहुत वारी एक्सप्लें कीतियां सुनियां और समझ चुके हो के असी चूठ वास्ते कोई चीज पराप्त करन ली साचनौ विसार दिता और असी चूठ बोल के किसी आडिक खा गये त़ जिद्धों सी साच देनालों टुटे साट आचरन में गरेया असी वेगाना हाक खा्दा ता बेगाना हाक खान देनाल सा देते कोई केस आडिक बन गया, असी जेल विच चले गया, जहां कोई होर दुख पैदा हो गया, ता जिदे वास्ते असी साचनों विसारे असी ओता दुखदाई हो गया, किसे अपने पे अनपरा दे नाल, असी निक्की जी गालतों लाड़ पैए, ते लड़े का दे वास्ते थोड़ी बहुती प् जिनना माईक पो गावास्ते बंदा रभी गुना दे नालों अपना संबांध तोड़ लेंदे है, ओ एक पाल दे विची कोड़े हो जान देने, दुखदाई हो जान देने, जदो सी साचनों चाड़ के जिन्दगी जीन देया, ओ करम साधे वास्ते दुखदाई हो जान दे विच ना कोई कर सके किस्थे रोवे हैं रोज, विच दा मतलब विचोला पन, किस्थे दा मतलब किदे कुल, ते रोज दा मतलब हर रोज, रोज वैसे दुखानों में चिंतावानों में कहन देने परे ते रोज दा मतलब हर रोज लिया है, इस दुखी हलात विच, जिथे आप दे गुना नालों वे छोड़ा है, साच नालों बंदा टुक चुक्या है, रभी रजाविच नहीं तुरदा, दुखां दे वेच फस गया है, ता इस हलात दे अंदर, जे ओ लोकां दे कोल हर रोज रोंदा फिरदा है, फर्यादा करदा है, मर्या कबरां ते मत्थे टेक या अपने दुखा नो बोल बोल कि दस दा फिरदा है, तो फैदा ही नहीं, कोई विचोलगी नहीं कर सकता, इना दुखां तु कॉन बचावे हूं, इना दुखां तु दूर करन लिज़े विचोलगी कॉन करे, हुन सुखा दे विच और बंदे दे विच बनगी ये दूरी वचोलगी कराना चांदा है सुख वास्ते कि मेरा सुख दे नाल संबंद जुड़े लेकिन जो माडे कामने उन ना दे नालों उसाथ शाड़दा नहीं इसकंडीशन दे अंदर कोई विच और कीते हुए करम ने ये ते जिंदगी दे हुन सिर्फ पश्तावा ही पश्तावा है कीता के शूना हुवई लिखिया तूर संजोग कीता दा मतलब आपना कीता हुए तो उर्दा मतलब तो उर्थों संजोग दा मतलब जड़े लिखे हुई साड़े करम ने लेख दा मतलब जो साड़े अंदर संसकार लिखे हुई ने तब गुरु जी कहने ने कीता कि छूना हुई एदी आपनी कीती हुई कुई कारी कुई कल पेश नी जन दी ते एदे कीते कर्मा अनुसार जो तुरों मतलब शुरोतों ही ए लेख है हुकम है कि जैसे कोई कर्म करेगा वैसा ही फाल मिलेगा ए गालते तो उर्तों तुरी आ रही है तो उर्तों से लिखिया लेख संजोग दा मतलब कि जो चीज तो उर्टों ही तुरी आ रही है पावन बानी दे विच बचन आया ना हुकम रजाई चलना नानक लिखिया नाल लिखिया नाल ना मतलब जदों तूं एक काइनात पैदा हुई है ओडों तो एवी नियम तुरी आ रहा है पी हर चीज नियम दे विच्छी है ते उस नियम दे अंदर ही होनु सानु कीते हुए कर्मा दा फल दोख रूप विच मिल रहा है ता एदे विच कोई विचोलगी कारी नी सकता हुकम नू कौन बदले सिस्टम नू कौन बदले जो कुदरत दे टाल नेम ने इना नू कोई पैदा हुन वड़ पागी मेरा प्रम मिले तां उत्रे सब बियोग बियोग दा मतलव विचोड़े दे कारण पैदा होई जिड़े दुख ने जे चंगे पागा नू प्रभू आ मिले तां विचोड़े तो पैदा हुए सारे दुख मित सक दे ने यानि इको ही सादन है होर क बड़े पागानल पाव चंगे उद्दम देनाल बंदेनू प्रभू मिल जाए ए प्रभू दी शर्न विच चला जाए अपने आपनू राब विच मिलादवे रब्वे गुनादा तारनी हो जाए ता फिर एदे सारे जेडे लंबे विचोड़े दे दोखने ओ उतर साकते ने आप हो सकता है ताम गुरू पात्षा जी सानू समझा रहेने की प्यारे ओ निराश हों दी जरूरत नहीं जे गलती नल जान बुझ के कोई इनसान ऐसी जिन्दगी बनाबिट है जिस जिन्दगी दे अंदर दोख और अशान्ती है माडे करमा करके ता जे ओ चाहे ता उन्ना करमा नू छड़के चंगे गुनादा तारनी होके प्रबु दे अंदर अपनी सोच नू मिलाके ते एना लंबे विछोडे दे दुखानू मिटा सकता है होर कोई सादल नहीं है नानक काव प्रब राख लेहे मेरे साहिब बंदी मोच बंदी मोच दा मतलब कैद तो छुडान वाला बंधना तो मुकत करान वाला प्रबु बंधना तो मुकत करान वाला है गुरु जी कहरे ने कि हे प्रबु मेरी ए बेंती है तेरे चरना दे अंदर के तू बंधना तो छुडान वाला है मैंनू रख ले मैंनू बचा ले मैंनू इना विकारा तो बचा मैंनू इस माया वाली सोच तो बचा मैं तेरे चरना दी शर्न विचा कतिक हुवे साद संग बिनसे हैं सब्भे सोच एथि सोच दा मीनिंग फिकर चिंतावा बिनसे दा मतलब नासो जंदेन ता गुरु पात्षा जी कहने ने कत्तक दे महिने रही उपदेश दी रहने कि जे कत्तक दे महिने वेच गुरु दी संगत मिल जाए गुरु दी शर्णी पाजाए गुरु दी संगत किती जाए यँनि गुरु दे दसे रहते तुर्याजाए बिनसें सब्भे सोच दा सारिगा चिंतावा फिकर मुख जांदेने यनि जी रबी गुरादे नाल जुडना है ते ओधे वास्ते सानुदास रहने गूरू दी शरण गूरू दे चरना दी जो शरण लेंदे जो गूरू दसर राहा ते तुरदै ता ओधा साारियां चिंतामा मोक जान दियाने तप्त्तक दा महपीन राही सानों उपदेश कर रहेंने कि कत्तक दा महीना अपने आप दे अंदर शोब और अशोब नहीं है एदे विच आपने ही कीते हुई जो कर्म ने उनना दा ही फाल सानु सोख और दोख दे रूप विच मिलेगा जे माडे कर्म कीते ने ता ओदा रिजल्ट माडा निकलेया है ता ए साड़ा आपना कीता हुआ कर्म है किसे नू दोश नहीं दिता जा सकदा ते ए जड़े ओगन आदिक ने दोख ने ता आजन देने जदों असी प्रभू नू कुला देया पर जदों कोई बंदा गुरू दे चरना दी शरन लें दे गुरू ग्यान मताबक जिंदगी जीन दे रब्बी गुना दे नाल जूड़ दे ता फिर ओदे ए विचोडे दे दो खतम हो सकते ने ओधिया सारिगा चिंतामा मोक सकते ने जे ओगुरू अनुसार जिंदगी जीन दे मंगिर माहें सोहंदियां हर पिरसंग बैठडियां मंगिर दा मतलब मगर दे महिने विच माहें दा मतलब महिने विच पिरसंग दा मतलब पती दे नाल उन मगर दे महिने द अंदर ठंड है बहुत जादी भी नी हुंदी ते थोड़ी काटवी नी मिठी मिठी जी ठंड है बड़ा सोना जड़ी रुत्तुम दी है पर गुरु साब जी कहने ने मगर्दा जो महिना है न दूजे महिना दी तरह ना शोब है ना अशोब है एने कि हुण मगर्दा महिना आ आगे है जैसी पाप कर्म में कमाई जाई ये ताम इसा अनुसोख मिलेगा ऐसा नहीं है ये रोत सिर्फ बाहरी तौरते बदली है ताग गुरु जी केंदने मगर दे ठंडे मिठे महिने विच वी शिर्फ ओ इंसान सोने लग देने जो हरी दे नाल मिल बेंदेने ओ जी विस्त सुभाय मानने जो पती प्रभू दे नाल मिल बेंदेने उन प्रभू दे नाल मिल बेंदेने जो रभी गुना दे नाल आपने चेतनों जोड लेंदेने साधी सुरत ने बेन है ना रभी गुना दे नाल जोड़ देने रभी चरना दी शर्न विच जोड़ बेंदेने पाव गुना दे नाल जूग दे ने, ओ मग्गर दे महिने विच सोने लग देने, उना दा जीवन सोना है, उना ओनो खुशिया मिल दिगाने, तिनकी शोभा क्या गणि, ने साहिब मे लडिया, क्या गणि दा मतलब मैं कीद संके में बयान हो सकती, ये पाव बियान नहीं किती जा सकती जे दा मतलब जिनानू साहिब दा मतलब साहिब ने प्रबू ने जिनानू प्रबू ने आपने नाल मिला लेया उनना दी शोबा बियान नहीं हो सकती गुरू अरजन पाथशाजी के इनने में उनना दी की शोबा बियान करा लेया उन आपने नाल मिलान दा पहाव की है इस गल नो ठीक तांग दे नाल समझ के पल्ले बनना है साधी सुर्थ ने साधी मेंटेलिटी मान सिकता सोच ने राब दे नाल मिलना है शरीर ने इस इतरी रहने शरीर दे करम बदलने वेखना चाखना करम करने बदल जाने खाना पीना तेदा रह गया लोड़ा रहन गया इस इतरा शरीर ने ने बदल जाना सोच ने बदलने कर्मा और बोला ने बदलने ता साहिब दे विच मिलन दा मतलब जिनना दी सोच रब दी सोच विच मिल गई जो रब वरगे ही बन गए उनना दी शुबा मैं की बियान करा गल सोच दी है सोच ने रब विच मिलने है सोच नो रबने मिलने सोच ने और रबने एक मिक होने रब एक सोच है एक ओंकार तो लेके गुर पर साध तक तानमन मौलिया राम से हूँ संग साध सहे लडिगा राम से हूना मतलब प्रभू नल साध सहे लडिगा ना मतलब सतसंगी जना दे नाल साथ दा मतलब गुरू से है लडिगां दा मतलब जो गुरू दे दसे राते तुर्ण वाले सच्यार लोक ने गुरू दसे राते तुर्दे ने ता सतसंगी से है लिगां दी संगत विच प्रभू दे नाल चेत जोडन करके उनना दा तानमी और मानमी मौल्या दा मतलब खिड़े आ रहेंदा है गुरू दे संगत करन दे नाल गुरू दे प्यारयां दी संगत करन दे नाल सच्यार्थ दी संगत करन दे नाल उन्हा मनुखा दा तान्वी और मन्वी प्रभू मिलाप करके खिड़े आ रहेंगे क्योंकि मन्दे अंदर कोई नेगिटिविटी नहीं मन्दे अंदर गोणने रभी मन्वी खोश ते जिस ता मन्द खोश है वो तन करके भी खोश ताँ उना नू तन और मन करके खुशी प्राप्त हम दी है साध जनाते बाहरी से रहन एके लडिया साध जनाते मतलब गुरूतों जो बाहरी दा मतलब बेमुखने जो गुरूतों बेमुखने ओ हमेशा इकलिगा ही रहन दियाने पाव उनना दा प्रबु देनाल मिला आपनी हुंदा जिमें तिलान दा बूटा खला रहे जिन्द ना बुआर तिल छुट्टे तिल बुआर जियों जिमें तिलान दा सडे हुए तिलान दा पेड पैली विच कला छड़ दिता जन्द है नानक गुरु नाचे इतनी मन अपने सुचेत छुट्टे तिल बुआर जियों सुन्जें अंदर खेत खेते अंदर छुट्टें कहो नानक सो ना फलिगें फुलिगें बपुडे पीतन विच स्वा जिमें काले सडे हुए तिलान दे पेड नू मालक पैली दे विच्ची छड दिन्दे ति फिर उस उस इकल्ले छुट्टे तिल दे पेड़ दे सेंक्डे मालक बन जंदे ने एसे तरह जो गुरु दर्शाय रहां ते नहीं तुदा ओ एकल्ला रे जंदे पुदा प्रभु दिनाल मिलाप नहीं बनक ते उसे नक्रダ blend ते ने अकां क्रोठ आदिको नमा के इंदेने फिर कई बाभे उडे ते प्रवाब पालें देने जो ँची प्रवाब पालें देने अनेखा दाओ दासवान जंद यह उएकल्ला ही रह जंद पाव उद्धा मिलाप नहीं हंदा जो गुरुद दस्थी राहां ते नहीं धुर्दा तिन दुख ना कभ हूं उत्रे से जामके वस पड़िगा हुन इकल्ली जो निखस में जिन्द है एनो वेक के अनेका काम आदिक खेर लेंदेने जो गुरु दर शायरात नहीं चल रहे है तो उनो अनेका विकार खेर लेंगे जिन्ने अपनी जिन्दगी दा गोल नहीं बनाया स आचनू ता रमनू दया आदिकनू ता ओधी सुर्तनू ओधी सोचनू उनेका विकार आखेर लेंगे ते ऐसे लोकां दा दुख फिर कदे उत्तर दा नहीं क्योंकि ओ जमा दे वस विच पईयार इंदियाने जेडे इंसान गुरु दर्शाय मारगते नहीं चल दे ओ काम ओ हमेशा ही मानसिक तौरते अशान्त रिंदेने जिन्नी रावया प्रभ आपना से दिसन नित खडिगा दिसन दा मतलब दिस दिगाने खडिगा दा मतलब सावधान सुचेत त्यार बर त्यार जिन्ना जीव इस त्रिगाने आपने प्रभू दा मिलाप दा अनांद माने हैं उनना दे निशानी की है से दिससन निता खडिया उँ हमेशा सुचेत दिस नियाने यानि यो इनसान सुचेत रही देने का देतूं, विकारां दे हल लेातूं, ति मैं किसे विकार देते ना चड़ जावा, मेरी नजर मेली ना हो जाए, मैं किसे दिवद खोई ना सुनन लग जावा, मैं चो उट फरेब ना बोलन लग जावा, मेरे हथां तो कोई मारा काम ना ह सुचा, इननों केंदने खड़े रहना, सुचेत रहना, ता जिनना ने अपने प्रभू दे मिलाक दा अनन्द मानया हंदे, जिनना ने अपनी सुर्त नों प्रभू दे गुना मिच जोड़ किता हंदे, जिनना ने प्रभू दे गुना नों इंप्लीमेंट किता हंदे, ओ हम तिनाह जडिगां कंठ दा मतलब गले विच हिरदे विच सोच विच ता जिमें कोई इंसान अपने हिरदे दे अपने गले दे अंदर हीरे जवारां दे लोग हार पांदे ने न एमें ओ प्रबु दे गुणानू सत्संतो खादिक जो कीमती गुणन है ओनानू अपने सीने दे लाई रखदे अपनी सोच दा अंग बनाई रखदे ओ हमेशा अपने हिरदे दे अंदर रब्बी गुणानू तिका के रखदे रखदे रब्बी गुण ओदे जीवन दा एक हार ने शिंगार ने अपनी सोच दे अंदर और रब्बी गुणानू हमेशा तिकाई रखदे ए उस बंदे दी निशान नहीं है जो प्रभू विश्वास रखन वाला है नानक बांचे तो उड़ तेन प्रभ सरनी दर पड़िगा बांचे दा मतलब मांगदा है गुरू अरजन पात्षा जी कहन देने कि मैं उनना प्यारयां दे चरना दी तो उड़ वंगदा हां जो प्रभ दे दर्थे पै रेंदे ने त facto अदी ने शर्ण विच रेंदे ने प्रभू दे दार्थे पै रेंदा मतलब ये ऐनती हैं कि गुरूद्य रहे ही बीठेरिएंदेव शो मंतलब्द मांडर मांदा प्रभी रजा दे अंद्र तू मिशा हमेश्वार प्रभी गुना नों तुर देने मंगिर प्रभ आराधना बहुर ना जन्मडियां बहुर ना जन्मडियां दा मतलब मोड़के जामदिया नहीं यानि उन्हा दा विकारां दे विच मोड़के जनम नहीं दा जे मंगर दे महिने अंदर प्रभू नू याद किता जाए रभी गुणा नू इंप्लिमेंट किता जाए प्रभू दी सित्थ सला किती जाए ता जेडे जीव रभी गुणा नू इंप्लिमेंट कर देने मंगर दे महिने विच ओ मोड़के विकारां विच नहीं जामदे ओना सुर्थ फिर विकारां दे विच खचत नी हुंदी साधी सुर्थ जड़ी ए आम बंदे दी मुड़ मुड़ के उदे अंदर विकारां दी चाहत पैदा हुंदी ना एवी कारला एवी कारला एवी कारला बहुरना जन्मडिगां दा मतलब उना दा विकारां विच मुड़के जन्म नहीं हों दा मतलब विकारां दे विच मुड़के नहीं पिंदे जियों जल मैं जल आये खटाना, तियों जूती संग जूत समाना, उना दी सुर्थ, उना दी सोच, फिर रभी सोच नालों वक्री हो के विकारां दे विच दुबारा नहीं भींगी, ता इस तरह असी अपने इस मंगर दे महिने नू सफल कर सकते हैं, ति जे बंदा रभी गु बड़ी पाल ओदे वास्ती ही है, जो सच्चे राहांते चल दै, जो मन बचन करम करके साचदा तार नहीं है, जो रभी रजाविस तुर्दै, जो गुर्वानी दे दित्ते वे ओफ लाइफ नू अपना लें दै, पोख तुखार ना व्यापई कंठ मिलेया हर ना, पोख दा पोधे महिने विच, तुखार दा मतलब है ठंड ककर, कोरा, ओक तुखार, तुखार दा मतलब क centr पाला, डा, ठंड, कोरा, ना व्यापई दा मतलब, जोर नहीं पान्दा, कंठ दा मतलब, गालवेच यानि हिर्दे विच, नाह दा मतलब, खसं प्रभ-पती रभ, पोधे मह महिने विच जिस इस्त्री दे गालनाल प्रभू पती लगा हुए है एथे गाल दा मतलवे सोच जिदी सोच दे नाल प्रभू है जिसने राब दे नाल गलवक्डी पाई हुई है जिनने अपनी सोच नू प्रभू दी सोच दे नाल जोड़या हुए है उन्ना दे उत्ते उन्न नो पोदा जीडा महिना है ना ओदे वेचोना दे उत्ते ठांड जोर नी पांदी होन ठांड दा मतल बाहरली ठांड नहीं है पिजडे राबदे नाल जुडे ने उनान ठांड नी लाग दी एक आल नहीं है ठांड शरीर का और थे लगेगी एक वखरी चीज है एथे है कोरा प पन अंदर दी ठांड दी लिए कोरा पन किनना कोरा पन है बंदे दी जिंदगी विच कठोर ता जिसनों असी कहिन ने आ कि फलां बंदे दा खून चिट्टा हो गया है उन खून खून चिट्टा नहीं होया हूंदा खून हमेशा लाल इरिंदा है खून चिट्टा हूंदा म ता ऐस दुनिया दे अंदर किन्नी वड़ी का ठोरता है इस चीज नो ता सी सारे चंगी तरह समझ देया रिश्वत लैनी चोर बजारी दो नंबर दे तंदे खान पीन वालियां चीजां दे विच मिलावत निकियां बचियां देनाल वडियां औरतां देनाल जबर जिना हेने होना चोरियां करनियां डाके मारने बंबत माके करके निर्दोशन दा खून करना एक ठोरता ही ते है सारी जे बंदे दे अंदर नरम देल होगे कोमलता होगे तब बंदा ऐसा कोई गल्द काम नहीं करेगा एक ठोरता है कठोरता ही ते है जदों सी क्रोथ दिनाल एक तूट तूट के गालप पहिन्य आ इना कठोर बंदा अपने बच्छियां वास्ते भी कठोर इने कठोर लोग के तरम दे नाम दे उत्ते कतलाम राब्नु ध्यालू कहन वाले ते राब्दे नाम दे उत्ते कतलोगारत एक ठोर ते है गुरुजी के इनने पोद महिने विच जि इना दी सोचनल प्रभू मिलया हुया है उना नू कठोरता नहीं व्याप दी उना उते कठोरता जोर नहीं पान दी ओ नरम देल हुंदेने पाइक नहीं ये वर गे ओ नरम देल हुंदेने पगत पूरन सिंवर गे उना दी अंदर दया है ओ गुरु तेग बहादर दी तरा अप हिर्दा एना नर्म है और आपने पुत्कर दाक्लेज़ा अपने मुझ कुड़ाके पाले निये की लोकां द बच्छी सोख शानति लैसकन ओ इनने नर्म देने की वह अपने बच्छियान्नू निहां विच नवा सकते ने के दूजेंध दे बच्छे सोख ले सकते नुकेंदेने कथूरता ना वैपना तो पो दे महिने विच जिनन अदी सोच दे नाल प्रभू मिलेया है उनना दे अंधर कथूरता नहीं होगी उनरम देल होगी उनना वास्ति पोग दा महिना सफल है शि अगला बचन करदे ने मन बेध्या चरनार बिंद दर्सन लगडा सा, सा दा मतलब हर स्वास, कईया ने एथे सा दा अर्थ शा भी किता है, कि जिन्ना नू प्रभू दे दर्शना दा चा लगगा हुए, पर एथे सा दा मतलब है हर स्वास, एक सा बिर्ती लगातार, मन बेध्या दा मतलब जिन्ना दा मन विन्या जन्द है, चरनार बिंद दा मतलब चर्न अर्बिंद, चर्न कमल, रभी गुण, क्योंकि ओधी बिर्ती प्रभू दे दिदार दी तांग विच जुडी रिंदी, ओधा मन विन्या हुए, मतलब कि ओधी अंदर एक टक बिर्ती प् पर आम बन्दा इस चीज नो समझ नहीं पारया कुदरत करके वस्या सोई सानु गुरु पाथिशा जी समझा रहे ने कि कुदरत दे विच रभ रहे सब में जोत जोत है सोए जलतल महियल पूरया पर असी वेंदे नई नसी दर्शन कर्दे किती आसी दर्शन करना है असी ते किती उतले रब दी आस वेच बैठे यां जेड़ हवा वीच रदर्शन करेंगा वह अदे विच पॉलूशन नहीं फैलाएगा जेड़ा माता तर्तमहत तर्ती विच जल्थल महील पूर्या विच दर्शन करेगा और तर्ती ते गंदगी नहीं फैलाएगा जेड़ा पानी दे विच जल्थल महील पूर्या जेड़ा समझेगा और पानी गंदा नहीं करेगा दुरवर्तों नहीं करेगा जिड़ा इंसान ना दे विच राबनु वेखेगा न सम्में जो जो ते सोयो लोका तिनाल क्यों वैर कमाईगा ताग गुरु जी कहने ने ओधे अंदर कोमलता क्यों है ओधे अंदर कठोरता क्यों नहीं क्यों कि ओधा हर स्वास हर टाइम लगातार जिड़ी बिरती है ना ओर आबदे दर्शना मिच लगी ही हर थां राबनु वेख दै जिमें पगत कबीर जी कहिंदे ने ना दोई दोई लोचन पेखां हों हर बिन और ना देखां मैं गौर नाल जाज़ां दोऊ अखां नल वेख जोत है सोहे ते फिर किन्ने कौमल दिल वाले ने कि अपने बच्चेयानों मापयानों परिवार नू छड़के ते बाई चवी साल लगातार खतरनाक जंगली राहां दे विच विचर के ठगां चोरां देनाल मिल मिलके उनानु सिद्दे राए पारे ने क्योंकि उनानु देखे ते आंतर जल्दी सब प्रिथमी दिसाई ते एन्ने नरम दिलने कि चड़या सोधन तर्थ लुकाई गुरु अर्जन पात्षा कि इन्ने नरम दिलने लोकान उठंडक देनली आप तक ती तवीते ने क्योंकि हर पल प्रभू नू ऐसकुदरत अंदर वेख देने इस ओट गोविंद गोपाल रहे दा मतलव जेस वी इनसान ने गोविंद गोपाल दा आस्रा लेया जिनने सहारा बनाया रब्वें गुनानु जीवन दा आधार बनाया ते ओदे जीवन दी निशानी की है सेवा स्वामी ला औरने प्रभू पती दी सेवा दा लाब खटेया दा लाब है ते ओस सेवा केड़िये विच दुनिया सेव कमाई है ता दरगाह बैसन पाई है हर इनसान एक दूजे दा सहयोग करे निस्वार्थ पाव देनाल जिनना में कोई कर सकता है ना जिनना कर सकता है जो दिवस विच है उदी हिम्मत दे अंदर है जे एना एना ना सकिकến hvis भून गाह गुण गाह ता मतलब जिन्नने गुणादी डूंगी विचार कीती he जिन्नने गुणादे विच तुबी लाई yas बिखिया ता मतलम मायल माया उनु पो नहीं सक्दी माया दा मतलब सोच जेड़ी सोच सनु गुना नालो तोड और गुना नाल जोड़ दी है मेर तेर दे विद्करे पैदा कर दी है उस बंदेनु ए सोच पो भी नहीं सक्दी मिल साधू गुनगाह जेड़ा गुरुनु मिलके गुना विच चुबवी लानदा है जेड़ा गुरु दे दसे राते चलके गुना वाली जिन्दगी जीन्दा है उनु माया जेड़ी पैड़ी सोच पो भी नहीं सक्दी उदे नेड़े भी नहीं आंदी जेहते उपजी तेह मिली सच्ची प्रीत समाह एते समाह दा मतलब है लेव लगन जेहते दा मतलब जेस प्रबू तों जेस प्रबू तों ओ जनम्या सी ओसे दे विच ओ जुड़या रिंद है ओदी लेव ओदी लगन हमेशा प्रबू दी प्रीत विच लगी दिये होनसी पैदा किते हुए या राब चूँ एक राब भी फैलिया हुए ना चफेरे इनों कोई जगत कहे, कोई राब कहे, कोई किसे नाम देनाल पुकारदा एक प्रबू हुए फैलिया हुए है गुणा नालो टूट चुकी है जदो सच्ची प्रीत पैदा हुँदी है ता फिर उना गुणा दे विच ही समाजन दी है ओ बंदा फिर राब वरगा ही पूजन दे कारगह लीननी पार ब्रहम बहुबना विच्छुडिया कारदा मतलब हाथ गहदा मतलब फाड़के लीनी दा मतलब आपना बना लेया प्रबू ने ओदा हाथ फाड़के उन्हों अपने चरना विच जूड़या हुंदै ते ओ मुड़के प्रबू चरना तो नहीं विच्छुड़दी यानि जिसनु हक बाँ फाड़के प्रबू ने अपने नाल मिला लेया अपने विच अपेद कर लेया ओ इन्सान फिर राबतों विच्छुड़दा नहीं उन्हों राबते विच मिलना के में है मरन तो बाद नहीं जियोंदे जी सोचने मिलना एक अल पक्की कर लेना सोचने मिलना है ते जिदी सोच राबते वेचे एकवारी मिलगी फिर उसोच विच्छुड़दी नहीं ते याद रखना जिदी सोच राबते अंदर मिलजन दी है उदी निशानी एह है कि उदे काम गुणा वाले राब वाले हुंदे ने फिर ते जे काम गलत नहीं ता है दा मतलब उदी सोच भी नहीं मिली हुई बार जाओं लख बेरियां हर सजण अगाम अगाह बार जाओं दा मतलब मैं वारने सदके जानदा हाँ बेरियां दा मतलब वारी अगामदा मतलब अपाँच अगादा मतलब अगाद दूंगे जिगरे वाला सज्जन्ग प्रभू बड़ा अपाँच है बड़े दूंगे जिगरे वाला है मैं उस तों लखा लखा वार कुर्बान जानदा ते बल्हार दा मतलब हुंदा है आपनी ताकत हार जाना, सरेंदर हो जाना, दास हो जाना, सरंदे अंदर चले जाना, आपनी सोच नू छाड़ के उस सोच नू अपना लेना ता मैं लखा वेरी अपना आपा वार्दा हां जिड़ा अगाम और अगा है सरम पई नाराइन नानक दर पईया, सरम दा मतलब हुंदा है लाज, सरम पई दा मतलब इज़त रखनी पई, दर पईया दा मतलब जो आके दारते टैपया ये नानक प्रभु बड़ा द्यालू है, ओ दारते डिग्यां दी इज़त रखदा है, उन्हों दारते डिग्यां दी इज़त रखनी पेंदी है, ए ओ दा सुबा आए, जो सरन आवे, तिस कंठ लावे, ए बिर्द स्वामी संदा, जो रब्मी दारते टैपेंदेने ना, रा बोना दी इज़त रखदा है, हुने गल वी समझन वाली है, ए नहीं कि जड़ा मत्था टेके कि रब्बा मेरी इज़त रख़ीं ते कमाई जाए पाप, एमें इज़त नहीं रखदा, कि तुहुन जिनने मर्जी पाप कमाई जा तेरा कोई कुछ निवगार सकदा, एमें नह इज़त कि मेरन दी है, जदों बंदा मन लो मैं हां, मैं माडे करम करदा, चूट बोलदा, नशी वगेरा वरतदा हां, तिजे मैं राबदी शर्न विच पैजमा, राबदी सर्न विच पैन दा मतलब मैं हुन रब्बी रजा विच तुरना शुरू कर दे हां, रब्बी गु अपनान दे नाल में नशीव गेरा चाड़ दे हांगा बिलकुल, रब्बी सर्न विच पैन दा मतलब कि मैं हुन रब्बी गुनादा तारनी हो गया, साच बोलना शुरू कीता, निर्वेर, निर्पैता वाला जिन्दगी शुरू कर लई, ता हुन मेरी इज़त आप पही र गुरू पातिशाजी के इनने जो प्रभू के दर्थे टैपन देने, प्रभू उनादी लाज रख दे, उनादी बेपत्ती नहीं करन देना, यानि ओ ऐसा कोई करम नहीं कर दे, जिस तेनाल उनादी बेपत्ती हुए, ओ इज़त वाली फिर जिन्दगी जीन देने, पोक सु सुहंदा दा मतलब सोना लगदा है, एथे असल लफज है सोहंदा, ससे दिनाल होडा, पर एथे आप वेख रहे हो कि ससे दिथले उनकड भी लगगा हुए है, इसलिए एदा पाठ सोहंदा नहीं करना, उनकड दिनाल बोलना है सुहंदा, सुहंदा दा मतलब सोना लगदा है जिस उत्ते बेपरवा प्रभू महर करदे उन्हों पोदा महिना सुहामना लगदे उन्हों सारे सुख मिल जान देने पोग सुहन दा पोदा महिना सुहामना लगदे सरब सुख उन्हों सारे सुख मिल जान देने किन्नों जिन्नों प्रभू बख्षदा है जिदे ते प्रभू दी महर हुंदी है जो प्रभू दी महर दा पात्तर बन दा है ता जो प्रभू दी महर दा पात्तर बन दा है ओदे वास्ते पोदा महिना सुहावना है उन्नों सारे सोख मिल दे ने ते जे कुल के पैश रबाँ पीपी के ते माडे करम करके ते सग्रान मनालवा ते में सुख मिल जाए एवे नहीं करम दे उत्ते अधारत है पोदा महिना उना ले सुहावना सर्ब सुखदाई को जन्द है जो रबी रहमत दे बक्षिस दे पातर बन जन्देने